यूबी के सियम योगी आदितनाथ केंद्रे मंतरी नितिन गटकरी और मनुष तिवारी का आज जारखंड दौरा है जहाँ पर बीजेपी प्रतियाशियों के लिए वोट ये तमाम देगज मांगेंगे और चुनावी जिनसभा को संबोधित भी करेंगे बता दे कि जारखंड में 16 दिसंबर को 15 सीटों पर चौथे चरण के लिए मतदान होगा कल तीसरे चरण का मतदान यहाँ पर हुआ और अब ये तमाम देगज पहुँचकर बीजेपी उमिद्वारों के पक्ष में वोट मांगने की अपी लोगों से करेंगे तो जारखंड प्रतियाश्यू के लिए चौथे चरण यहाँ पर किया जाएगा 16 दिसंबर को 14 चरण के लिए मतदान है तो गुरवार को तीसरे चरण के लिए मतदान हुआ बर्चर को लोगों ने हिस्सेदारी दिखाई और अब चौथे चरण पर सभी की निगाहे चीकी है और उसी से प पहुचेंगे जहां वो कई चुनावी जनसभाओं को संभोधित करेंगे तो जारकंड दोरे पर सियम योगी नितिन गटकरी और वनोश्तिवारी और उनकी इन चुनावी जनसभाओं को लेकर तमाम तैयारियां जारकंड बेंग बीजीपी कारिकरताओं के तरफ से कर ली गई है क्योंकि इस बार बेहत कड़ी चुनावी एंडिय के सामने में क्योंकि एंडिय जो है वो अलग थलग इन चुनावों में दिखाई दे रहा है आज उसुने साफ तोर पर किनारा किया है तो ऐसे में किस तरह से बीजीपी के पक्ष में वोट करें कैसे इन वोटों को साधा जाए ये तमाम कोशिश है तमाम दिखजों की तरफ से और अब नितिन गटकरी मनोश तिवारी और यूपी के से योगी आदितना ज्वार्खन पहुंचेंगे जहां वो वोटर्स को साधने की कोशिश करेंगी क्योंकि 16 दिस सभाओं को इन तीनों ही दिखजों की तरफ से संबोधित किया जाएगा और तमाम तैयारिय भी जुनावी जन सभाओं को लेकर कर ली गई है तो जहां एक तरफ वोट बैंक को साधने की कोशिश होगी तो दूसरी तरफ विरोध्यों पर भी हमला यहां पर साफत और पर किय जा सकता है तो ज्छारकंड दौरे पर सीम योगी आदितनात, नितिन गटकरी, मनोश दिवारी जुनावी जन सभाओं को उनकी तरफ से संबोधित किया जाएगा